कमजोर आँखों के लिए लोग अममन चश्मे और कॉंटेक्ट लेंस का इस्तिमाल करते हैं कॉंटेक्ट लेंस और चश्मे दोनों ही कमजोर आँखों के लिए सही है लेकिन दोनों के अपने फायदे और अपने नुकसान है contact lens सीधा आँखों के अंदर लगता है तो वहीं चश्मा आँखों के बाहर लगता है इनमें दोनों ही सही है और डॉक्टर द्वारा दोनों को ही कमजोर आँखों के मरीजों को सुझाओ दिया जाता है लेंस में एक बाहरी बॉड़ी को आँख में लगाया जाता है जिसमें सफाई का विशिष दियान रखना होता है वहीं चश्मे में ऐसा नहीं होता है इंद्रा गांधी मैडिकल कॉलेज एवम अस्पताल आईजीमसी में बतौर एसोसियेट प्रोफेसर कारेर दॉक्टर प्रवीन पावन ने बताया कि कमजोर आँखों के लिए डॉक्टरों द्वारा मरीजों को कॉन्टेक्ट लेंस और चश्मे लगाने की सला दी जाती है दोनों के अपने फायदे और अपने नुकसान हैं दोनों में जादा बहतर उपाय चश्मा है जिसे कोई भी इंफेक्शन का खत्रा नहीं रहता है क्योंकि एक तरस एक परम बाड़ी को आप यूज कर रहे हो आंक के अंदर नो डाउट अगर आप उसकी क्लिनेस को प्रॉपर नहीं रखेंगे तो चांसे आपके आंक भी इंफेक्शन की चांसे बढ़ जाते हैं तो यह जुरूर है कि अगर आप कॉंटेक्ट लेंस यूज यूज कर रहे हैं आप कर सकते हैं तो बाड़ एक हैं उसकी सवीशन रहता है उसको साफ़करने का डेली आप नियूज को घर जाके निकालने होता है और खनी पड़ेगी आप को अधर्वाइस आसा कुई मता हम यह बोलें कि नहीं यूज करने चाहरे हैं यह ज़िए के लिए उससे आप एक ट्रेक लिए आपको आंख में नहीं लगा रहे हैं जो कॉटेंग लेंसे वह आंक के अंदर लगाते हैं तो अगर उसमें इंफेक्शन की आंग के अंदर होने के और भी और चीज़े भी होती है उसकी वासे तो बैटर तो यह कि चश्मा लगाएं पर के झाल